दोस्तों आज के इस video में जानेंगे कि कॉल फॉरवर्ड कैसे करते हैं। चूँकि बहुत बार ऐसा होता है कि हम किसी ऐसे स्थान पर जाते हैं जहां पर नेटवर्क काम नहीं करता या हमारे मोबाइल में बैटरी डाउन होने की वजह से हमारा मोबाइल ऑफ होने वाला होता है और हम चाहते हैं कि हमारा कोई भी इंपॉर्टेंट कॉल मिस ना हो। तो ऐसे में हमारे पास केवल एक ही रास्ता होता है कि अपने कॉल को हम किसी दूसरे नंबर पर फॉरवर्ड कर दें ताकि हमारा कोई भी इंपॉर्टेंट कॉल मिस ना हो। तो चलिए जानते हैं कि अपने आने वाले सारे इंपॉर्टेंट कॉल को हम कैसे किसी दूसरे नंबर पर फॉरवर्ड कर सकते हैं। सो friends, video में एंड तक बने रहिए। तो उसके लिए सबसे पहले मैं डायलर एप्लीकेशन को ओपन कर लेनी है और यहाँ पर थ्री डॉट है उस पर हमें क्लिक कर देनी है और यहाँ पर सेटिंग से आ जानी है। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करनी है, आपको एक ऑप्शन मिलेगा मोर सेटिंग्स, उस पर हमें क्लिक कर देनी है और यहाँ पर call forwarding पर क्लिक कर देनी है। तो यहाँ पर मैं वॉइस कॉल को फॉरवर्ड करनी है इसलिए यहाँ पर वॉइस कॉल पर क्लिक कर देनी है। अब आपको यहाँ पर चार ऑप्शन देखने को मिलते हैं। इस ऑलवेज फॉरवर्ड का मतलब है कि आपके आने वाले हर कॉल को आप किसी अन्य नंबर पर फॉरवर्ड कर देना। फॉरवर्ड when busy यानी कि आप जब बिजी हैं तो आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो आप यहाँ पर अपने हिसाब से ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो एग्जांपल के लिए मान लेता हूँ कि हम किसी ऐसे स्थान पर चले गए जहाँ पर हमारा नेटवर्क बिल्कुल भी नहीं रहता, तो उसके लिए हम ऑलवेज फॉरवर्ड पर क्लिक कर देनी है और यहाँ पर हमें उस नंबर को एंटर कर देनी है जिस नंबर पर अपना कॉल को हम फॉरवर्ड करना चाहते हैं। तो एग्जाम्पल के लिए मैंने ये नंबर सेट कर दी है। तो आपको यहाँ पर उस नंबर को एंटर करनी है जिस नंबर पर आप कॉल को फॉरवर्ड करना चाहते हैं। उसके बाद इनेबल पर क्लिक कर देनी है। अब हमारे इस नंबर पर आने वाले सारे कॉल उस नंबर पर फॉरवर्ड हो जाएंगे, चाहे हमारा मोबाइल स्विच ऑफ हो या फिर हमारा मोबाइल यहाँ पर नेटवर्क से बाहर हो। और दोस्तों अगर आप चाहते हैं इस call forwarding को ऑफ करना तो उसके लिए मैंने एक अलग से video बना रखी है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या फिर आपको ऊपर आई बटन पर मिल जाएगा। सो friends, आशा करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा कि कॉल फॉरवर्ड कैसे करते हैं। दोस्तों video पसंद आई तो video को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और ऐसे ही अमेजिंग टिप्स और ट्रिक के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें।